लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। नन्ही चींटी जब दाना लेकर चलती है, नन्ही चींटी जब दाना लेकर चलती है, चढ़ती दीवारों पर सौ बार फिसलती है। मन का विश्वास रगों में साहस भरता है, मन का विश्वास रगों में साहस भरता है, चढ़कर गिरना गिरकर चढ़ना न अखरता है। आखिर उसकी मेहनत बेकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। जी हाँ दोस्तों, मेहनत करने वालों की कोशिश कभी बेकार नहीं जाती है और जो मेहनत करते हैं उसे एक न एक दिन सफलता निश्चित तौर पे मिलती है। इसलिए आप लोग भी अपने धैर्य के साथ अपनी मेहनत जारी रखिए, एक न एक दिन आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। और मैं महेंद्र माही पाठशाला में आपकी सफलता की राह को आसान के आसान बनाने के लिए आज फिर से उपस्थित हूँ। और आज दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मैं आधुनिक भारत के कुछ ऐसे सवालों पर चर्चा करूँगा जो लगभग हर एग्ज़ाम्स में पूछे जाते हैं या उस टाइप के क्वेश्चन अवश्य पूछे जाते हैं। इसलिए इस वीडियो को आप लोग लास्ट तक देखें और अगर यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो इसे प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और इसमें जो भी कमी हो उसके लिए भी आप लोग कमेंट ज़रूर करें। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन, 1608 ईस्वी में भारत आने वाला प्रथम अंग्रेजी जहाज़ का क्या नाम था? क्वेश्चन है, 1608 ईस्वी में भारत आने वाला प्रथम अंग्रेजी जहाज़ का क्या नाम है? आपके ऑप्शन हैं रेक्टर, हेक्टर, वेक्टर और डी इनमें से कोई नहीं। दोस्तों 1608 ईस्वी में भारत आने वाला जो प्रथम अंग्रेजी जहाज़ था उसका नाम था हेक्टर। यह जहाज़ अर्थात इस जहाज़ को कैप्टन हॉकिंस भारत लेकर आया था और उस समय भारत का शासक जहांगीर था। दोस्तों इससे संबंधित कई दूसरे सवाल भी बनते हैं, जैसे अगर दूसरा सवाल आपसे पूछ लिया जाएगा कि कैप्टन हॉकिंस किस जहाज़ से भारत आया था तो उसका जवाब होगा हेक्टर, है ना। दूसरी बात आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि कैप्टन हॉकिंस जब भारत आया था तो उस समय भारत का शासक कौन था? तो उस समय भारत का शासक जहांगीर था। इस तरीके से एक क्वेश्चन से रिलेटेड कई क्वेश्चंस भी बनते हैं, इसलिए आप लोग उस पर भी ज़रा गौर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वास्को डिगामा पहली बार भारत कब पहुंचा था?
दोस्तों, इसका ऑप्शन है ए चौदह सौ चौरानवे, बी चौदह सौ अंठानवे, सी पंद्रह सौ दो और डी इनमें से कोई नहीं। वास्को डी गामा पहली बार भारत जो है वो चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में आया था। यह एक पुर्तगाली नाविक था और केप ऑफ गुड होप होते हुए भारत के में मालाबार तट पर स्थित कालीकट बंदरगाह पहुंचा। उस समय वहां का राजा जमोरिन था। इससे संबंधित जो और भी सवाल बनते हैं वो इस तरीके से बन सकते हैं कि वास्को डिगामा कहाँ का रहने वाला था, तो कहाँ का रहने वाला था वो? पुर्तगाल का रहने वाला था। दूसरी बात कि वास्को डिगामा जो है वो किस बंदरगाह पर उतरा था, तो किस बंदरगाह पर उतरा था? कालीकट बंदरगाह पर। तीसरा सवाल कि जब वास्को डिगामा भारत आया उस समय कालीकट का राजा कौन था, तो वह उस समय वहाँ का राजा कौन था? जमोरिन था। इस तरीके से एक सवाल के साथ साथ आप दूसरे सवाल के जवाब भी आप जान सकते हैं। नेक्स्ट सवाल है, भारत में प्रथम छापाखाना अर्थात प्रेस किसके द्वारा स्थापित किया गया था? ऑप्शन है ए डचों के द्वारा, बी फ्रांसीसियों के, के द्वारा, ये सॉरी यहाँ पे जो है मैं गलत टाइप हो गया है, बी आप ऑप्शन पढ़िए फ्रांसीसियों के द्वारा, सी पुर्तगालियों द्वारा, डी अंग्रेजों द्वारा। दोस्तों भारत में प्रथम छापाखाना अर्थात प्रेस की जो स्थापना है वो पुर्तगालियों के द्वारा की गई थी, इसलिए इसका आंसर सी होगा। भारत में प्रथम छापाखाना अर्थात प्रेस पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में गोवा में पुर्तगालियों द्वारा खोला गया था। इसे ईसाई मिशनरियों ने अपने धर्म प्रचार की पुस्तकें छापने के लिए खोला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग्रेजों ने बंगाल में, कहाँ पर? बंगाल में अपनी प्रथम कोठी सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में हुगली में बनाई। इसके लिए उन्होंने किससे अनुमति प्राप्त की थी, है ना? आपके ऑप्शन है A Shujauddin, B Shah Shuja, C Shahjahan, D Murshid Quli Khan. दोस्तों अंग्रेजों ने बंगाल में जो अपनी प्रथम कोठी बनाई थी उसके लिए उन्होंने शाह शुजा से अनुमति प्राप्त की थी। शाह शुजा बादशाह शाहजहां और मुमताज़ महल के द्वितीय पुत्र थे। इस प्रकार यह औरंगजेब का भाई था और सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में यह बंगाल और उड़ीसा का गवर्नर था। अर्थात जब अंग्रेज़ों ने वहाँ पहली कोठी बनाई तो जाहिर सी बात है बंगाल और उड़ीसा का गवर्नर होने के नाते अंग्रेज इसी से अर्थात शाह शुजा से ही अनुमति प्राप्त करते। नेक्स्ट सवाल है, बंगाल का बंगाल का प्रथम अंग्रेज गवर्नर कौन था? ऑप्शन है A Lord Clive, B Warren Hastings, C Lord William Bentinck और डी कॉर्नवालिस। दोस्तों, बंगाल का जो प्रथम अंग्रेज गवर्नर था वो था लॉर्ड क्लाइव। यहाँ पे आप देख सकते हैं, हमने यहाँ पे व्याख्या भी किया है, बंगाल का प्रथम अंग्रेज गवर्नर लॉर्ड क्लाइव था। सॉरी, यहाँ पे लाइव लिखा हुआ है, इसको आप लोग क्लाइव पढ़ें, जिसका प्रथम कार्यकाल सत्रह सौ सत्तावन से साठ ईस्वी तक था। यह पुनः दूसरी बात दूसरी बार सत्रह सौ पैंसठ से सड़सठ ईस्वी तक गवर्नर रहा। वहीं वारेन हेस्टिंग्स, कौन? वारेन हेस्टिंग्स बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल था। यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात है कि क्लाइव सिर्फ गवर्नर था, राइट, लेकिन वारेन हेस्टिंग्स बंगाल का गवर्नर, प्रथम गवर्नर जनरल था। इसलिए जब अगर गवर्नर बंगाल का प्रथम गवर्नर की बात आए तो वह क्लाइव होगा, लेकिन अगर गवर्नर जनरल की बात आए तो वह वारेन हेस्टिंग्स होगा। वहीं पर लॉर्ड विलियम बेंटिक भारत का प्रथम गवर्नर जनरल था। कहाँ का? भारत का प्रथम गवर्नर जनरल था। इसलिए इसमें आप लोग कंफ्यूज ना करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन भारत में कब समाप्त कर दिया गया? ए सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी, बी अठारह सौ अंठावन ईस्वी, सॉरी सॉरी ए ऑप्शन है अठारह सौ सत्तावन ईस्वी, बी अठारह सौ अंठावन ईस्वी, सी अठारह सौ तिरानवे ईस्वी और डी उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी। दोस्तों, ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन भारत में सन अठारह सौ अंठावन ईस्वी में समाप्त कर दिया गया। ब्रिटिश संसद द्वारा अगस्त अठारह सौ अंठावन ईस्वी में एक अधिनियम पारित कर भारत से ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन को समाप्त कर दिया गया और भारत शासन का नियंत्रण ब्रिटिश सम्राट को सौंप दिया गया। इस समय विक्टोरिया ब्रिटेन की महारानी थी। इसी अधिनियम के द्वारा भारत के गवर्नर जनरल को वायसराय कहा जाने लगा। इस प्रकार भारत का प्रथम वायसराय लॉर्ड कैनिंग बना। नेक्स्ट सवाल है, बंगाल में अस्थायी बंदोबस्त कब लागू किया गया? आपके ऑप्शन हैं ए सत्रह सौ तिरानवे, बी सत्रह सौ छियानवे, सी अठारह सौ उनतीस और डी अठारह सौ तिरानवे। दोस्तों, इसका सही जवाब जो है वो है सत्रह सौ तिरानवे। भूमि लगान का अस्थाई बंदोबस्त लॉर्ड कॉर्नवालिस द्वारा सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में लागू किया गया था। इस व्यवस्था में जमींदार को भूमि का स्वामी मानकर उसके साथ बंदोबस्ती की गई। इसमें लगान का 89% सरकार को अर्थात ब्रिटिश कंपनी को और तथा 11% जमींदार को मिलना तय हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत से व्यापार पर ईस्ट इंडिया कंपनी का एकाधिकार कब समाप्त कर दिया गया? आपका ऑप्शन है ए सत्रह सौ तिरानवे, बी अठारह सौ तीन, सी अठारह सौ तेरह और डी अठारह सौ तैंतीस। दोस्तों, इसका आंसर है ई, ये सॉरी, इसका आंसर होगा सी अठारह सौ तेरह ईस्वी, अर्थात भारत से व्यापार पर ईस्ट इंडिया कंपनी का एकाधिकार अठारह सौ तेरह ईस्वी में समाप्त कर दिया गया। अठारह सौ तेरह ईस्वी के चार्टर द्वारा कंपनी का भारतीय व्यापार पर से एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया, अर्थात अब भारत से व्यापार करने के लिए अंग्रेज़ों को ईस्ट इंडिया कंपनी से करार करने की ज़रूरत नहीं रही। यद्यपि चीन के साथ व्यापार और चाय के व्यापार पर अभी भी ईस्ट इंडिया कंपनी का एकाधिकार बना रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग्रेज़ों ने फोर्ट विलियम की फैक्ट्री कहाँ स्थापित की थी? ए कोलकाता में, बी मद्रास में, सी मुंबई में, डी दिल्ली में। दोस्तों, अंग्रेज़ों ने फोर्ट विलियम की फैक्ट्री की स्थापना कोलकाता में थी, जो उस समय कलकत्ता कहलाता था। यह कोलकाता में हुगली नदी के पूर्वी किनारे पर स्थित है। इसे इंग्लैंड के राजा विलियम तृतीय के नाम पर बनवाया गया था। इसी फोर्ट विलियम में 21 जून 1756 को ब्लैक हॉल अर्थात काल कोठरी की घटना घटित हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तरी भारत में भूमि व्यवस्था का जनक किसे कहा जाता है? ए सर जॉन शोर को, बी हाल्ट मैकेंजी को, सी मार्टिन बर्ड को, डी कॉर्नवालिस को। दोस्तों, उत्तरी भारत में भूमि व्यवस्था का जनक मार्टिन बर्ड को कहा जाता है।
अस्थायी बंदोबस्त और रैयतवाड़ी व्यवस्था के बाद उत्तरी भारत में हॉल्ट मैकेंजी द्वारा महालवाड़ी व्यवस्था 1819 में लागू की गई, किंतु कर वसूली की कठोरता और अत्यधिक ऊंची लगान के कारण यह व्यवस्था असफल रही। लेकिन अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में मार्टिन बर्ड की देख रेख में कई सुधारों के साथ उत्तर भारत में महालवाड़ी व्यवस्था को पुनः लागू की गई। इसलिए मार्टिन बर्ड को उत्तरी भारत में भूमि व्यवस्था का जनक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में जिला अदालतों अर्थात डिस्ट्रिक्ट कोर्ट की स्थापना किसके द्वारा की गई? ए क्लाइव के द्वारा, बी वारेन हेस्टिंग्स के द्वारा, सी कॉर्नवालिस के द्वारा, डी लॉर्ड हेस्टिंग्स के द्वारा। दोस्तों, भारत में जिला अदालतों की स्थापना वारेन हेस्टिंग्स के द्वारा की गई थी। सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में बंगाल का संपूर्ण शासन अपने हाथ में ले लेने के कारण कंपनी सरकार के लिए यह आवश्यक हो गया था कि वह न्याय व्यवस्था की तरफ भी ध्यान दे। इसलिए वारेन हेस्टिंग्स ने मुगल कालीन न्याय व्यवस्था को नए सिरे से स्थापित करने के क्रम में जिला जिला अदालतों की स्थापना की थी। जिला स्तर पर फौजदारी और दीवानी दोनों तरह के अदालतों की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंगाल में मोलुंगी कहा जाता था। ए अफीम व्यापारी को, बी तंबाकू व्यापारी को, सी नमक कर वसूलने वालों को, डी नमक बनाने वाले को। दोस्तों, बंगाल में मोलुंगी नमक बनाने वाले को कहा जाता था। कंपनी शासन के दौरान बंगाल में नमक बनाने वाले को मोलुंगी कहा जाता था। वे कंपनी के एजेंट के निरीक्षण में नमक बनाते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस साहित्यकार ने किस साहित्यकार ने धन निकासी के सिद्धांत का उल्लेख अपनी रचना में किया था? ए भारतेंदु हरिश्चंद्र ने, बी जयशंकर प्रसाद ने, सी मैथिली शरण गुप्त ने, डी बालकृष्ण भट्ट ने। दोस्तों, भारतेंदु हरिश्चंद्र ने धन निकासी के सिद्धांत का उल्लेख अपनी रचना में किया था। भारतेंदु हरिश्चंद्र ने अपनी रचना भारत दुर्दशा में धन के निकासी के सिद्धांत का उल्लेख किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धन निकासी के सिद्धांत सर्वप्रथम किसने दिया था? ए सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने, बी दादा भाई नौरोजी ने, सी फिरोज शाह मेहता ने, डी गोपाल कृष्ण गोखले ने। दोस्तों, ज़्यादातर हम लोग इस क्वेश्चन को जानते ही हैं कि धन निकासी के सिद्धांत जो है वो सर्वप्रथम दादा भाई नौरोजी ने दिया था।
दादा भाई नौरोजी ने 2 मई अठारह सौ सड़सठ ईस्वी को लंदन में आयोजित East India Association East India Association की बैठक में अपने पेपर, जिसका शीर्षक था इंग्लैंड डेप्ट टू India, England डेप्ट टू इंडिया को पढ़ते हुए पहली बार धन के बहिर्गमन सिद्धांत को प्रस्तुत किया था। लास्ट क्वेश्चन है, सोशल सर्विस लीग की स्थापना किसने की थी? ए एन एम जोशी ने, बी राधाकांत देव ने, सी गोपाल कृष्ण गोखले ने और डी देवेंद्रनाथ टैगोर ने। दोस्तों, सोशल सर्विस लीग की स्थापना एन एम जोशी ने की थी। सोशल सर्विस लीग की स्थापना नारायण मल्हार जोशी यानी एन एम जोशी ने सन 1911 ईस्वी में की थी। वहीं राधाकांत देव ने ब्रह्म सभा के विरुद्ध धर्म सभा का गठन किया था तथा गोपाल कृष्ण गोखले ने सर्वेंट ऑफ इंडिया लीग की स्थापना 1905 में की थी और देवेंद्रनाथ टैगोर ने अठारह सौ उनचालीस में तत्वबोधिनी सभा की स्थापना की थी। जय हिंद। दोस्तों, अगर यह वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो तो इसे please like, share and subscribe ज़रूर करें और आप लोगों का जो भी कमेंट हो वो अपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें।